दोस्तों, जो हमारे पास में Contactor होती है और जो Overload Relay होता है वो यदि सही से काम नहीं करता है तो इस कंडीशन में हमें उसको चेक करना पड़ता है और चेक करने के लिए हमेशा हम Multimeter का इस्तेमाल करते हैं। अब ये जो Multimeter है, इस Multimeter का इस्तेमाल करके आखिर किस प्रकार से हम Contactor और Overload Relay को चेक करेंगे, चलिए इस वीडियो के माध्यम से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम Contactor को चेक करना सीख लेते हैं, उसके बाद हम Overload Relay के बारे में समझेंगे। देखिए, यहाँ पे जो Contactor है, इस Contactor में हमें तीन चीजें चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले तो जो हमारा Contactor है, इस Contactor का जो कोयल होता है, जैसे कि A1, A2 terminal, इन दो टर्मिनल के साथ में जो कोयल कनेक्ट होते हैं उनका जो रेसिस्टेंस है वो रेसिस्टेंस प्रॉपर है कि नहीं, उसको हमें चेक करना होगा। सेकेंड चीज, हमें यहाँ पे पावर टर्मिनल को चेक करना होता है। थर्ड, हमें यहाँ पे NO NC contact को चेक करना पड़ता है। तो सबसे पहले Contactor का जो यहाँ पे कोयल है उसको चेक करना स्टार्ट करते हैं। तो Multimeter को मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया हूँ। ऑन करने के बाद ये जो Contactor है, इस Contactor का जो कोयल है उस कोयल के टर्मिनल पे Multimeter का जो प्रोब है उसको कनेक्ट करना होता है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है A1 और यहाँ पे लिखा हुआ है A2। तो ये जो दो टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ Multimeter के प्रोब को आपको कनेक्ट करना होगा इस प्रकार से। और कनेक्ट करने के बाद आपको ये देखना है कि Multimeter आपका कितना रेसिस्टेंस बता रहा है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे 565.1 ओम का रेसिस्टेंस हमें मिल रहा है। यदि मैं इन दोनों प्रोब को आपस में कनेक्ट करूं तो यहाँ पे रेसिस्टेंस का वैल्यू पूरा का पूरा जीरो है। अब इसके बाद यदि मैं इन दोनों को इस प्रकार से कनेक्ट करूं तो यहाँ पे मुझे कुछ ना कुछ रेसिस्टेंस का वैल्यू मिल रहा है। तो यदि Multimeter यहाँ पे रेसिस्टेंस का वैल्यू शो करे तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे जो Contactor, ये Contactor सही है। वैसे Contactor का जो कोयल होती है उसका एक रेसिस्टेंस का वैल्यू होता है, कितना वैल्यू होना चाहिए उसको पता करने के लिए Contactor का जो डाटा शीट होता है उस पर आपको देखना होगा कि Contactor का जो कोयल है उसका रेसिस्टेंस बनाने के समय में कितना था और अभी के टाइम पे जो आप रेसिस्टेंस मेजर कर रहे हो वो रेसिस्टेंस कितना है। थोड़ा बहुत डिफरेंस यदि आपको मिलता है तो सब कुछ सही है, लेकिन यदि आपको यहाँ पे रेसिस्टेंस में ज़्यादा डिफरेंस दिखता है तो समझ लीजिए कि जो Contactor का कोयल है वो खराब है। अब इसके बाद ये जो Contactor है, इस Contactor में आपको मिलेगा पावर टर्मिनल। पावर टर्मिनल को चेक करने के लिए आपको यहाँ पे L1 T1, L2 T2, L3 T3 इनके साथ आपको Multimeter के प्रोब को कनेक्ट करना होगा। यदि आप Multimeter के एक प्रोब को L1 पे कनेक्ट करते हो तो दूसरा प्रोब आपका T1 पे कनेक्ट होगा। यदि आप Multimeter के प्रोब को L2 पे कनेक्ट करते हो तो सेकेंड प्रोब आपका T2 पे कनेक्ट होगा। मतलब कि जिस टर्मिनल पे आप कनेक्ट करोगे उसी के नीचे वाले जो टर्मिनल है उसके साथ आपको Multimeter के प्रोब को कनेक्ट करना होता है, क्योंकि हमें यहाँ पे इस वाले कॉन्टैक्ट को चेक करना होता है। जब Contactor को चालू करेंगे तो कॉन्टैक्ट इसका क्लोज हो जाती है और जब Contactor को ऑफ करते हैं तो कॉन्टैक्ट इसका ओपन रहती है। वैसे ये जो मेरे पास Multimeter है, इस Multimeter को मैंने ऑटो पोजीशन पे रखा हूँ। यदि आपके पास में कोई और दूसरा Multimeter है तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना होता है कि आप यहाँ पे क्या मेजरमेंट करना चाहते हो। जैसे कि आप डीसी सप्लाई का मेजरमेंट करना चाहते हो आप एसी वोल्टेज का मेजरमेंट करना चाहते हो, आप यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करना चाहते हो, आप कैपेसिटर को चेक करना चाहते हो या फिर फ्रीक्वेंसी को आप चेक करना चाहते हो, हर एक चीज़ को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। इस Multimeter के जरिए आप टेम्परेचर, इस Multimeter के जरिए आप टेम्परेचर को भी चेक कर सकते हो, उसका ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो फिलहाल के टाइम पे मुझे यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करना है, तो इस वाले बटन को प्रेस करके मैं यहाँ पे कंटिन्यूटी पोजीशन ला दिया। कंटिन्यूटी पोजीशन लाने के बाद Contactor जो है उस Contactor के टर्मिनल के साथ मैं Multimeter के प्रोब को मैं कनेक्ट कर दूंगा। जैसे कि मैं इन दो टर्मिनल के साथ Multimeter के प्रोब को कनेक्ट करता हूं, यहाँ पे मुझे कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। लेकिन जैसे मैं Contactor को चालू करूंगा तो आप देखोगे यहाँ पे Multimeter जो है वो बीप का साउंड कर रहा है, साथ ही साथ में यहाँ पे हमें रेसिस्टेंस भी मिल रहा है। तो आप समझ सकते हो कि ये जो Contactor है इस Contactor को चालू करने के बाद यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी मिलेगा और इसको रिलीज करने के बाद जैसे मैं Contactor को छोड़ता हूं तो यहाँ पे हमें कोई भी रेसिस्टेंस या फिर कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा। प्रेस करने पे ही केवल हमें यहाँ पे कंटिन्यूटी मिलेगा। सेम तरीके से हम यहाँ पे बाकी टर्मिनल को भी चेक करेंगे, जैसे कि L2 टर्मिनल और T2 टर्मिनल जो है उसके साथ Multimeter का प्रोब को कनेक्ट करेंगे, फिर Contactor को हम प्रेस करेंगे, यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। आप देख सकते हो कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब कि सब कुछ सही है। आप देख सकते हो अभी के टाइम पे हमें कंटिन्यूटी मिल रहा है। इसको रिलीज करने पे कंटिन्यूटी चला गया और प्रेस करने पे हमें यहाँ पे कंटिन्यूटी मिल रहा है। अब तीसरा जो टर्मिनल है इसको भी हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पे कंटिन्यूटी मिल रहा है, रिलीज करने पे कंटिन्यूटी चला गया। तो ये जो Contactor है इस Contactor का जो पावर टर्मिनल है उसको यदि आपको चेक करना है तो सिंपली आप Multimeter का जो कंटिन्यूटी पोजीशन है उसका इस्तेमाल करके आप यहाँ पे कंटिन्यूटी को चेक कर सकते हो। अब बच गया हमारे पास में NO NC contact. तो NO NC contact जो होता है उसको भी सेम तरीके से आपको चेक करना होता है। एनओ कॉन्टैक्ट के जरिए एनओ कॉन्टैक्ट को यदि आप चेक करोगे तो नॉर्मल कंडीशन में आपको यहाँ पे कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो अभी के टाइम पे मुझे यहाँ पे कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। अब यदि मैं इस वाले प्लंजर को प्रेस करूं तो आप देखोगे कंटिन्यूटी मिलना स्टार्ट हो गया, मतलब कि हमारा Contactor सही है। इसको रिलीज करने पे कंटिन्यूटी चला जाएगा, प्रेस करने पे कंटिन्यूटी आएगी। यदि Contactor के प्रेस होने के बाद एनओ कॉन्टैक्ट से आपको कंटिन्यूटी मिलता है तो आप समझ लीजिए कॉन्टैक्ट जो है वो कॉन्टैक्ट सही है। इसी प्रकार से यदि आपको एनसी कॉन्टैक्ट को चेक करना हो तो आप चेक कर सकते हो। इस वाले Contactor में एनसी कॉन्टैक्ट नहीं था तो इस Contactor का मैं इस्तेमाल कर लेता हूँ। इस Contactor का जो नीचे वाला टर्मिनल है वो है एनसी कॉन्टैक्ट वाली, तो इसके साथ Multimeter के प्रोब को मैं कनेक्ट करता हूं। आप देखोगे यहाँ पे मुझे कंटिन्यूटी मिल रहा है, लेकिन जैसे मैं इसको प्रेस करूंगा कंटिन्यूटी चला जाएगा, रिलीज करने पे कंटिन्यूटी आ जाएगी। ठीक है, तो आप यहाँ पे समझ सकते हो कि जो Contactor होती है उस Contactor को चेक करने के लिए सिंपली हमें Contactor का जो कॉइल है उसका रेसिस्टेंस मेजर करना है। इसके अलावा जो पावर कॉन्टैक्ट और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है उसका हमें NO NC contact को चेक करना होता है। अब Contactor के बाद में हमें यहाँ पे Overload Relay को भी चेक करना है। Overload Relay को किस प्रकार से चेक करते हैं उसको बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो मेरे पास Multimeter है ये Multimeter पूरा का पूरा स्मार्ट Multimeter है। मतलब कि यदि आपको यहाँ पे रेसिस्टेंस, वोल्टेज जो भी आपको चेक करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिलेक्शन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे मैंने केवल ऑटो पोजीशन सेलेक्ट कर दिया हूं तो मैं यहाँ पे सिंपली किसी भी रेसिस्टेंस को मेजर कर सकता हूँ। यदि मुझे यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करना है तो उसको भी मैं यहाँ पे चेक कर सकता हूँ। अभी के टाइम पे एनओ बता रहा है, कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करवाने पे यहाँ पे एनसी कॉन्टैक्ट बताया जा रहा है। अब यदि मैं यहाँ पे वोल्टेज को चेक करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। सिंपली मैं यहाँ पे पावर सॉकेट को लेके आऊंगा और इसमें मल्टीमीटर के प्रोब को कनेक्ट कर दूंगा। आप देखोगे यहाँ पे वोल्टेज वाली ऑप्शन ऑटोमेटिकली आ गया और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो हमारा वोल्टेज है वो वोल्टेज 230 वोल्ट है। नीचे में यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को भी बताया जा रहा है। तो ये जो मल्टीमीटर, ये मल्टीमीटर हमारा पूरा का पूरा स्मार्ट है, मतलब कि आपको यहाँ पे कुछ भी सिलेक्शन नहीं करना है, ऑटोमेटिकली सब कुछ बता देगा। इसके अलावा इस मल्टीमीटर में हमें नॉन कॉन्टैक्ट वाली जो वोल्टेज डिटेक्टर होती है उसका भी फंक्शन मिल जाता है। जैसे कि मैं इस पे क्लिक कर दूं तो यहाँ पे हमारा नॉन कॉन्टैक्ट वाली ऑप्शन ओपन हो गया। अब इस मल्टीमीटर को यदि मैं पावर सॉकेट के पास ले जाऊं तो आप देखोगे यहाँ पे बीप का साउंड बढ़ चुका है। मतलब कि इस मल्टीमीटर के जरिए यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि यहाँ पे पावर सप्लाई अवेलेबल है। अब यदि मैं इस मल्टीमीटर को यहाँ पे रख दूं और बटन को प्रेस कर दूं, मतलब कि पावर को बंद कर दूं, तो आप देखोगे यहाँ पे सप्लाई चला गया। मतलब कि बताया जा रहा है कि यहाँ पे कोई भी पावर सप्लाई नहीं है। चालू करने पे यहाँ पर बताया जा रहा है कि पावर सप्लाई अवेलेबल है। अब ये जो मल्टीमीटर है, इस मल्टीमीटर के अलावा यहाँ पे मेरे पास में एक Soldering Iron भी है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखाऊं तो आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास में एक Soldering Iron है। बहुत ही छोटा सा Soldering Iron है, लेकिन बहुत ही ज्यादा काम हो जाती है इसके जरिए। इस वाले Soldering Iron का इस्तेमाल कैसे करते हैं, चलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। देखिए यहाँ पे जो नट है, इस नट को मैं सबसे पहले ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद इसका जो बीट है, इस बीट को मैं यहाँ पे लगा दूंगा। लगाने के बाद इसका जो नट है, इस नट को मैं इसमें टाइट कर दूंगा और टाइट करने के बाद इसका जो कवर है, इस कवर को मैं यहाँ पे लगा के इसको रख सकता हूं इस प्रकार से। मतलब कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे हमारे पास में Soldering Iron है। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद इसके जरिए मैं यदि यहाँ पे किसी प्रकार का सोल्डरिंग करना चाहता हूं, जैसे कि इसका यदि मुझे सोल्डरिंग करना है तो कैसे करेंगे, चलिए बताता हूं। देखिए ये जो Soldering Iron है, इसके जरिए सोल्डरिंग यदि आपको करना है तो इसके साथ में एक चार्जर आता है, इसको मैं ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद इसका जो केबल है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे केबल है जो कि इसी Soldering Iron के साथ में आएगा, तो इस केबल को भी मैं ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद इसका जो यहाँ पे पिन है, इस पिन को मैं चार्जिंग वाले सॉकेट पे कनेक्ट कर दूंगा इस प्रकार से। अब ये जो चार्जर है, इस चार्जर को मैं पावर सॉकेट के साथ कनेक्ट कर देता हूं। अब कनेक्ट करने के बाद इस वाले केबल का जो दूसरा सिरा है, इसको मैं लेके आऊंगा और ये जो मेरा Soldering Iron है, इसके साथ इस प्रकार से कनेक्ट कर दूंगा। कनेक्ट करते ही आप देखोगे यहाँ पे मेरा जो Soldering Iron ये ऑन हो चुका है और आप देखोगे यहाँ पे पावर सप्लाई के साथ ये कनेक्ट है, ये भी शो कर रहा है। अब इस वाले डिस्प्ले में आप देख सकते हो यहाँ पे टेम्परेचर शो किया जा रहा है कि कितना टेम्परेचर यहाँ पर है। अब यदि मुझे टेम्परेचर को कम करना तो सिंपली कम वाले बटन पे क्लिक करूंगा, टेम्परेचर यहाँ पे कम होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब कि टेम्परेचर मैं यहाँ पे कम सेट कर सकता हूँ। बढ़ाना हो तो इसके जरिए मैं बढ़ा भी सकता हूँ। मैंने यहाँ पे 220 डिग्री सेल्सियस सेट कर दिया। सेट करने के बाद इसके जरिए आसानी से मैं यहाँ पे सोल्डरिंग कर सकता हूँ। जैसे कि इस पे मैं यदि लगाऊं तो यहाँ पे हीटिंग स्टार्ट हो जाएगा। अब यदि मुझे इस वाले पीसीबी कार्ड पे सोल्डरिंग करना है तो सिंपली मैं यहाँ पे सोल्डरिंग वाली वायर लूंगा और इस वायर को ले जाके यहाँ पे रख के सिंपली इस पे सोल्डरिंग कर सकता हूँ। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से सोल्डरिंग होना स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पे सोल्डरिंग हो चुका है। हम सभी इलेक्ट्रीशियन को Multimeter के अलावा कभी-कभी Soldering Iron की भी आवश्यकता पड़ जाती है। तो यदि आप Soldering Iron और Multimeter को बाय करना चाहती हो तो इन दोनों को बाय करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके आप डायरेक्टली बाय कर सकते हो। अब चलिए हम यहाँ पे डायरेक्टली जो हमारा Overload Relay है, ये वाली Overload Relay, इसको किस प्रकार से चेक करेंगे उसको समझ लेते हैं। तो इसके लिए Multimeter को मैं ऑन कर लेता हूं। ऑन करने के बाद यहाँ पे जो मेरा Overload Relay है, इसका जो पावर कॉन्टेक्ट है उसको सबसे पहले चेक करूंगा। पावर कॉन्टेक्ट हमेशा एनसी कॉन्टेक्ट रहती है, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यूटी मिलेगा। आपको क्या करना होगा, Multimeter का जो एक प्रोब है उसको यहाँ पे कनेक्ट करिए, दूसरे प्रोब को यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पे कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। आप देख सकते हो कंटिन्यूटी अभी मिल रहा है। सेकंड टर्मिनल को चेक करते हैं, यहाँ भी हमें कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। कंटिन्यूटी आ रहा है मतलब कि सही है। यहाँ पे भी मुझे कंटिन्यूटी मिल रहा है मतलब कि ये भी सही है। अब इसके बाद में हमें Overload Relay का जो एनओ एनसी कॉन्टैक्ट होती है उसको चेक करना होता है। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यूटी पोजीशन सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद एनओ कॉन्टैक्ट के साथ Multimeter के प्रोब को कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। इसके बाद मैं यहाँ पे जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसको चेक करूंगा, यहाँ पे मुझे कंटिन्यूटी मिलना चाहिए, कंटिन्यूटी मिल रहा है। अब यदि मैं यहाँ पे इस वाले Overload Relay को ट्रिप करवाऊं, जैसे कि ट्रिप करवाने के लिए यहाँ पे बटन दिया गया है, तो इसको मैं थोड़ा सा ऑपरेट करवाता हूँ। तो इसको मैं ऑपरेट करवाता हूं तो आप देखोगे यहाँ पे कंटिन्यूटी आना बंद हो गया। आप देखोगे एनसी कॉन्टैक्ट से कंटिन्यूटी आना बंद हो गया, लेकिन जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है उस कॉन्टैक्ट पे हमें कंटिन्यूटी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कंटिन्यूटी यहाँ पे शो किया जा रहा है। तो यदि आपको Overload Relay को चेक करना है तो, तो सबसे पहले आप एनओ कॉन्टैक्ट पे चेक करिए और एनसी कॉन्टैक्ट पे चेक करिए। एनओ कॉन्टैक्ट पे आपको कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए और एनसी कॉन्टैक्ट पे आपको कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। चेक करने के बाद यहाँ पे जो टेस्ट वाली बटन है इसको आप ऑपरेट करवा दीजिए। ऑपरेट करने के बाद एनओ कॉन्टैक्ट पे आपको यहाँ पे कंटिन्यूटी मिलना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि Overload Relay सही है। अब इसके बाद एनसी कॉन्टैक्ट जो है उस पर आपको कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा यदि आप Overload Relay को यहाँ पे टेस्ट पोजीशन पे डाल लोगे, मतलब कि यदि आप Overload Relay को ट्रिप करवा दोगे तो आपको यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं मिलेगा। इसको मैं रिसेट कर देता हूँ। रिसेट करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यूटी आना स्टार्ट हो चुका है। तो Overload Relay को किस प्रकार से चेक करते हैं और contactor को किस प्रकार से चेक करते हैं मैंने आपको पूरा डिटेल से एक्सप्लेन कर दिया। दोस्तों यदि आप इस Multimeter या फिर Soldering Iron को बाय करना चाहते हो तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप डायरेक्टली बाय कर सकते हो। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।